Hi everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12 का हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 2 का पार्ट नंबर 4। पार्ट थर्ड में हमने देखा था साउथ इंडिया के बारे में, साउथ इंडिया में किस तरह से जो किंग हुआ करते थे वो रूल किया करते थे। और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अ चेंजिंग कंट्री साइड। तो अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाकर के सब्सक्राइब कर लो, और अगर नोट्स चाहिए या फिर कोई और चैप्टर पढ़ना हो या कोई और बुक पढ़ना हो like political science and geography, तो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जा कर के पढ़ सकते हो। और नोट्स चाहिए तो उसका भी इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है। चलो स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का topic popular perceptions of kings. क्या है हमारा? तो ordinary people rarely left accounts of their thoughts and experiences. जो ऑर्डिनरी पीपल हुआ करते थे वो बहुत ही ज़्यादा रेयरली कोई भी अकाउंट्स छोड़ जाया करते थे उनके थॉट्स के, उनके एक्सपीरियंसेस के। तो अब देखो कि हमने किंग्स के बारे में पढ़ा, तो हमें किंग्स के बारे में कैसे पता चला होगा? तो हमें इंस्क्रिप्शन से पता चला, कॉइन्स जो होते थे उससे पता चला, जो स्कल्पचर्स हुआ करते थे, टेक्स्ट हुआ करते थे, उनसे हमें पता चला किंग्स के बारे में। लेकिन उनका क्या, जो लोकल पीपल हुआ करते थे, उनका जो जो प्रजा हुआ करती थी, विलेजेस में जो रहने वाले लोग हुआ करते थे, उनके बारे में हमें कैसे पता चला? तो हमें तो उनके बारे में बहुत ही कम पता चला है। तो एक स्टोरी है देखो, जताकाज और पंचतंत्र, इसमें जो भी स्टोरीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं। तो जटाकाज में एक और देखो स्टोरी जिसका नाम लिखा हुआ है द गांदा गांदा तिंदु जटाका। तो ये जो स्टोरी है इसमें बेसिकली एक राजा होता है जो कि अपने प्रजा के पास जाता है। तो उसकी प्रजा जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा कंप्लेन करती है। तो जो राजा होता है वो अपने राजा के रूप में नहीं जाता है, वो भेष बदल करके जाता है। तो उसकी प्रजा उसको क्या कंप्लेन करती है, तो बोलती है कि मतलब जो टैक्स टैक्स कलेक्टर्स होते थे वो उनको दिन में परेशान क्या करते थे, रात में जो रॉबर्ट्स हुआ करते थे वो उनका सारा सामान लूट कर ले जाया करते थे। तो वो जो प्रजा थी वो काफ़ी ज़्यादा फार्मर्स परेशान हो चुके थे, और इसी की वजह से टैक्स वगैरह की वजह से वो क्या करते थे, वो भाग जाते थे, वो अपना सारा सामान लेकर के फॉरेस्ट में जा कर के छुप जाया करते थे। तो जो किंग हुआ करते थे वो भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते थे, और उनको तो किसी तरह से सारा खाने पीने का जो भी चीज़ होता है वो तो उनको चाहिए ही होगा, जो और भी लोग हैं उनको भी खिलाना होगा। तो क्या करते थे, उनको कन्वर्सेशन करना ही पड़ता था जो फार्मर्स होते थे उनसे। तो ये एक तरह का प्रोटेस्ट करते थे, जो फॉरेस्ट में छुप जाते थे लोग, वो एक तरह का क्या होता था, प्रोटेस्ट हुआ करता था। तो क्या होता था कि जो किंग हुआ करते थे वो मतलब कुछ चीज़ें प्रोवाइड कराते थे, जैसे कि कैनल्स वगैरह बनवा दिए, जो क्रॉप्स होता था उनको ग्रो करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते थे। तब जा कर के जो लोग थे, जो फार्मर्स थे, वो टैक्स भी देते थे और अच्छे से रहते थे। अब आगे हम देखेंगे स्ट्रेटजी फॉर इंक्रीजिंग प्रोडक्शन। कौन कौन सी स्ट्रेटजी थी जिससे कि प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज हुआ। पहला शिफ्ट टू प्लग एग्रीकल्चर। तो जो एग्रीकल्चर था वो शिफ्ट हो गया किसमें, प्लग एग्रीकल्चर में। जो गंगा और कावे-, कावेरी रिवर के आसपास के जो भी क्षेत्र हुआ करते थे, जो फील्ड्स हुआ करते थे, वहाँ पे ये होने लगा था agriculture. Use of iron tipped ploughshare, तो जो आयरन टिप्ड था इसका कहने का मतलब है कि मतलब हल्का तो यूज़ पहले से हो रहा था, लेकिन जो फाल होता है उसका नीचे से, जिससे कि जो खेत होता है जिसकी जुताई होती है वो क्या हो गया, वो आयरन का बना दिया गया है। तो उससे क्या होगा, टेक्नोलॉजी डेवलप्ड हुई तो जो खेत होता था उसकी जुताई करने में आसानी होने लगी, तो क्रॉप्स था वो इजली उगना, उगाया जाने लगा। दूसरा है, तीसरा है हमारा ट्रांसप्लांटेशन। इसमें क्या होता था, जो एक प्रोसेस था जिसमें जो पैडी हुआ करता था, जो राइस कल्टीवेशन हुआ करता था, वो, अ, प्लेंटी जहाँ पे वाटर बहुत ज़्यादा इजली अवेलेबल होता था वहाँ पे अच्छे से हो जाता था। Use of irrigation through wells, tanks and canals. जो इरिगेशन था वो उसका भी यूज़ होने लगा। राजा जो थे वो वेल्स बनाते थे, टैंक्स बनाते थे और कैनल्स बनवा दिया करते थे, जिससे कि लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती थी। आगे हमारा हो एग्रीकल्चर, तो ये एक एग्रीकल्चर है। आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि ये क्या होता है, जो कहाँ पे होता था, वो नॉर्थ, नॉर्थ ईस्टर्न और सेंट्रल पार्ट ऑफ इंडिया में हुआ करता था ये हो एग्रीकल्चर। तो देखो अब हम देखेंगे कि जो, अ, एक चीज़ और है, आयरन टिप्ड जो, अ, यूज़ होता था, जो हल यूज़ होता था इस तरह का, वो राजस्थान वगैरह में पहुँचते पहुँचते काफ़ी टाइम लग गया था, ट्वेंटियथ सेंचुरी तक वहाँ पहुँचा था, उससे पहले वहाँ पे यूज़ नहीं होता था। अब आगे हमारा डिफरेंसेस इन रूरल सोसाइटी, तो ये डिफरेंसेस रूरल सोसाइटी में कैसे आए होंगे, तो हमने देखा कि टेक्नोलॉजी क्या हुई, डेवलप्ड होने लगी। तो टेक्नोलॉजी डेवलप हुई तो एग्रीकल्चर भी डेवलप्ड हुआ, तो कुछ लोग क्या हुए, अमीर हो गए और कुछ गरीब हो गए। Differences were based on differential access to land, labour and some of the new technologies. तो डिफरेंसेस किस चीज़ पे बेस्ड था, तो लैंड पे बेस्ड था, किसी पे, किसी के पास कम लैंड था, किसी के पास ज़्यादा था, लेबर बेस्ड था एंड न्यू टेक्नोलॉजीज पे बेस्ड था। अब हम आगे देखते हैं। आगे हमारा Buddhist tradition refers to landless agricultural labourers, small peasants as well as large land holders. तो जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो हमें मिला है, उसमें क्या है, तो तीन लोगों को इसमें डिस्कस किया गया है, तीन लोगों के बारे में। पहला है लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबर्स, जिनके पास लैंड नहीं होता था। दूसरे थे स्मॉल पीजेंट्स एंड तीसरे क्या थे, लार्ज लैंड होल्डर्स। ठीक है, आगे है गहापति। तो गहापति क्या है, गहापति से हम डिनोट करते हैं जो स्मॉल पीजेंट्स और जो लार्ज लैंड होल्डर्स थे, इनको गहापति बोला जाता था। Gahapati was the owner, master और हेड ऑफ हाउस होल्ड। ये क्या होता था, गहापति ऑनर होता था, जो हाउस होल्ड होता है उसका हेड होता था ये। Who exercise control over the women, Children, slaves and workers who shared common residence. तो इसका कंट्रोल किस पे चलता था? जो गाहापति हुआ करते थे इनका कंट्रोल चिल्ड्रंस पे हुआ करता था, विमेन, स्लैब्स एंड वर्कर्स पे हुआ करता था, ठीक है। आगे also the owner of the resources that belong to the household. और क्या थे जो रिसोर्सेज हाउस होल्ड से बिलोंग करते हैं, जैसे कि लैंड हो गया, एनिमल्स हो गए, ये सारे चीज़ों का ये क्या करते थे, इनके ऊपर भी इनका कंट्रोल चलता था, इसके भी ये ऑनर हुआ करते थे। आगे different categories of people living in the villages were mentioned in Tamil literature. तो बहुत सारी कैटेगरीज के पीपल, जैसे कि हमने बुद्धिस्ट टेक्स्ट में देखा थ्री टाइप्स ऑफ जो लोग थे वो थ्री टाइप्स के हुआ करते थे। पहला था लैंडलेस लेबर हुआ करते थे, दूसरा स्मॉल पीजेंट्स और तीसरा कौन था, लार्ज लैंड होल्डर्स। तो बिल्कुल वैसे ही तमिल लिटरेचर जो कि संगम टेक्स्ट है उसमें हमें मिला है। तो लार्ज लैंड ओनर्स को यहाँ पे बोला जाता था वेलालार, जो प्लग मैन हुआ करते थे उनको ओझावर बोला जाता था और जो स्लैब्स हुआ करते थे उनको अदिमाई बोला जाता था, ठीक है। अब हम आगे देखेंगे। आगे हमारा land grants and new rural elites. Land grants जो ज़मीन होती थी वो दान में दे दिया जाता था, तो हम उसके बारे में पढ़ेंगे। Land grants were recorded in inscriptions on stone on copper plates. तो जो लैंड ग्रांट्स हुआ करता था, जो पहले लोग जो राजा हुआ करते थे ज़मीन दान में दे देते थे आपको, आपने देखा होगा पहले के जो सीरियल्स वगैरह जितने भी हैं उनमें हमने ये देखा है कि जो राजा हुआ करते थे वो किसी को गिफ्ट में कुछ गाँव दे देते थे, कुछ ज़मीन दे दिया करते थे। तो वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड करके रखी जाती थी। तो वो किस पे रिकॉर्ड की जाती थी, या तो स्टोन्स होते थे या फिर कॉपर प्लेट्स पे लिख दी जाती थी, ठीक है। आगे हमारा the inscription was in Sanskrit while the rest was in local language such as Tamil और तेलुगु। तो जो इंस्क्रिप्शन लिखा गया था वो क्या था, वो बेसिकली संस्कृत में था और जो बाकी के बचे हुए इंस्क्रिप्शंस थे लैंड ग्रांट्स को लेकर के वो लोकल लैंग्वेज में थे, जैसे कि तमिल हो गया और तेलुगु हो गया, ठीक है। आगे हम पढ़ने वाले हैं प्रभावती के बारे में। प्रभावती एक क्या थी, क्वीन थी, was the daughter of Chandragupta second. ये चंद्रगुप्त सेकेंड की बेटी थी और इनकी शादी किससे हुई थी, दूसरी रूलिंग फैमिली में हुई थी जो कि राजा थे वकाटाकास, ठीक है, वकाटकास से हुई थी, मतलब who were powerful in Deccan. तो ये भी क्या थे, डेक्कन में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल किंग हुआ करते थे वटाकाट वकाटकास, ठीक है। तो देखो हुआ ये, प्रभावती गुप्ता के बारे में इसमें क्यों डिस्कस किया गया है इस चैप्टर में, इस टॉपिक में। तो जो प्रभावती गुप्ता थी वो क्या थी, वो एक विमेन थी और जो पहले के जो जितने भी मतलब वो हुआ करते थे ब्राह्मण्स हुआ करते थे, हमने धर्मशास्त्र के बारे में पढ़ा था तो जो उन्होंने लिखा था धर्मशास्त्र में कि जो किंग थे वो किस तरह से रूल करेंगे, सारी चीज़ें किस तरह से चलाई जाएंगी, तो उन्होंने बेसिकली एक चीज़ और बताया था कि जो विमेंस हैं, विमेंस कोई भी चीज़ को ऑन नहीं कर सकती हैं। जैसे कि हमने पहले देखा जो गहापतिज हुआ करते थे वो ऑनर्स हुआ करते थे, जितनी भी प्रॉपर्टीज़ होती थी उनकी। तो जो विमेंस होती थी वो किसी भी चीज़ की ऑनर नहीं होती थी। जो प्राइ-, जो प्रॉपर्टीज़ हुआ करती थी जैसे कि लैंड हो गया, जितने भी रिसोर्सेज होते थे वो उनकी ऑनर नहीं हुआ करती थी। तो प्रभावती गुप्ता जो थी, इनके जो हस्बैंड थे वो उनका डेथ हो गया। तो उसके बाद जो ये प्रभावती गुप्ता थी, इन्होंने सारा चीज़ संभाला, जो उनका जो भी सिंहासन वगैरह था सब कुछ इन्होंने संभाला। इसकी वजह से जो लैंड का ग्रांट था वो भी इन्होंने किया था काफ़ी टाइम तक। जब तक ये थी इन्होंने बहुत सारे जो ज़मीन थे वो दान में दे दिए थे कुछ लोगों को एग्रीकल्चर के लिए, कुछ ब्राह्मण्स को, ठीक है। इसलिए इनका इसमें डिस्कशन किया गया है कि जो ब्राह्मण्स के द्वारा लिखे हुए जो चीज़ें थी धर्मशास्त्र में कि इस तरह से जो किंग है वो रूल करेंगे, ये चीज़ें ये चीज़ें होंगी, तो वो चीज़ हर जगह पे नहीं लागू होती थी। जैसे कि कुछ जगहों पे उनका मतलब जैसे कि पहले की लिखी हुई चीज़ें हैं, गीता हो गया, तो गीता में जितनी भी चीज़ें लिखी हुई हैं ज़रूरी नहीं है कि सारे लोग उसको फॉलो करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सब कुछ फॉलो भी करते हैं। तो बिल्कुल वैसे ही है कि हर जगह पे उनका लिखा हुआ फॉलो नहीं होता था। आगे है लैंड ग्रांट्स। जो लैंड ग्रांट्स थे वो क्यों होते थे, क्यों जो राजा थे वो लैंड ग्रांट्स करते थे, लैंड ज़मीन जो है दान में देते थे। तो to extend agriculture to new areas, agriculture को नए एरियाज़ में एक्सटेंड करने के लिए, फैलाने के लिए वो ज़मीन दान में दे दिया करते थे, ताकि जो एग्रीकल्चर है वो और ज़्यादा हो और उन्हें टैक्स भी ज़्यादा मिले। वीकनिंग पॉलिटिकल पावर, उनका जो पॉलिटिकल पावर था उनको ऐसा लगता था कि जो उनका किंगडम है, जो, अ, किंगडम को सामंतास भी बोला गया हमारे बुक में, तो अगर उनको ऐसा लगता था कि जो उनका पॉलिटिकल पावर है वो कम हो रहा है, वीक हो रहा है, तो क्या करते थे वो ज़मीन वगैरह दान में देना शुरू कर देते थे। Kings try to project themselves as superman. और क्या था, तो किंग ये बताना चाहते थे, जो राजा हुआ करते थे वो ये बताना चाहते थे कि वो क्या है, सुपरमैन है, वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, इसलिए वो ज़मीन दान में दे दिया करते थे। तो गाइस आई होप आपको ये अच्छा से समझ में, अच्छे से समझ में आ गया होगा टॉपिक। और आगे की वीडियोस में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाकर के सब्सक्राइब कर लो, ताकि तुम्हें आने की, आगे के आने वाली नेक्स्ट वीडियो भी मिल जाए। Okay, thank you so much.